Dosto ish video me mai आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके Facebook अकाउंट पर किसी को Friend request सेंड नहीं हो रहा है तो कैसे आप इसको ठीक करेंगे। जैसे अभी देखिए, ये मैंने एक स्क्रीनशॉट लेकर रखा हुआ है। मुझे ये Problem कुछ दिनों पहले मेरे Facebook अकाउंट में हो रहा था। यहाँ पर देखिए दिखा रहा था sorry we can't proceed this request right now. मैं जब Friend request भेज रहा था तो यहाँ पर ये Friend request सेंड नहीं हो रहा था। तो अगर आपका Friend request सेंड नहीं हो रहा है तो उसको ठीक कैसे करना चलिए देखते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आप प्ले स्टोर में आ जाइए और प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पर आप सर्च कर लीजिए Facebook. और Facebook सर्च करने के बाद देखिए अगर यहाँ पर कोई अपडेट आया हुआ है तो यहाँ अपडेट पर क्लिक करके सबसे पहले अपने Facebook ऐप को अपडेट कर लीजिएगा, क्योंकि Facebook में कई बार ग्लिच आते रहता है तो आपको ये Problem हो सकती है। फिर भी अगर आपका ये Problem Solve नहीं होगा तो मैं आगे आपको और भी एक दो सेटिंग बताऊंगा, उससे आपका ये Problem हमेशा के लिए चला जाएगा। तो पहले आप अपने ऐप को अपडेट कर लीजिए। तो देखिए Facebook ऐप अपडेट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, आपको आ जाना है अपने Facebook ऐप में और Facebook में आने के बाद आप यहाँ पर आ जाइए फ्रेंड्स वाले ऑप्शन में और यहाँ पर देखिए आपको बहुत सारे फ्रेंड्स के ऑप्शन मिलेंगे। तो आप यहाँ ऐड फ्रेंड पर क्लिक करके देखिए Friend request जा रहा है या नहीं। तो अभी देखिए मेरे में Friend request तो जा रहा है, लेकिन अगर आप में अगर Friend request नहीं जा रहा है तो उसका रीज़न ये हो सकता है कि आपने अपने Facebook में पाँच हज़ार से ज़्यादा फ्रेंड बना लिए होंगे, तब आपका Friend request नहीं जाएगा, क्योंकि Facebook में पाँच हज़ार का लिमिट होता है। और अगर आपने पाँच हज़ार से ज़्यादा फ्रेंड नहीं बनाए हैं तो ये भी हो सकता है कि आपने एक दिन में बहुत सारे Friend request सेंड कर दिए हों तो भी आपका Friend request नहीं जाएगा, क्योंकि जब आप लगातार किसी को Friend request सेंड करने लगते हैं तो फिर आपका Friend request block कर दिया जाता है। जैसे अभी देखिए यहाँ पर बहुत सारे अकाउंट्स आ रहे हैं, अगर मैं सभी अकाउंट को Friend request भेजने लगूँ तो मेरा जो Friend request का ऑप्शन है वो ब्लॉक कर दिया जाएगा Facebook की तरफ से, क्योंकि Facebook को लगता है कि ये जो बंदा है इस अकाउंट के पीछे वो कोई बॉट का इस्तेमाल कर रहा है और बॉट का इस्तेमाल करना कोई भी सोशल मीडिया कंपनी अलाउ नहीं करती है। तो उसका एक ही सोल्यूशन है कि आप थोड़े दिन के लिए वेट कीजिए, दो तीन दिन के बाद आपका ये Problem ऑटोमेटिक Solve हो जाएगा। अगर आपका ये Problem अभी भी Solve नहीं हुआ तो एक तरीका मैं आपको और बता देता हूँ। आप अपने Facebook profile के अंदर आ जाइए। प्रोफाइल के अंदर आने के बाद यहाँ पर आपको तीन डॉट दिखेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ आपको टर्न ऑन प्रोफेशनल मोड पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको टर्न ऑन पर क्लिक कर देना है और आपको अपने Facebook अकाउंट को प्रोफेशनल मोड में कन्वर्ट कर लेना है। ओके, प्रोफेशनल मोड में कन्वर्ट करने के बाद आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं वो आपके फॉलोअर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। इसके बाद जब आप किसी को Friend request भेजेंगे तो हो सकता है आपका ये Problem Solve हो जाए, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि ऐसा ही मैंने किया था। तो यहाँ पर देखिए अब मैं Friend request सेंड कर रहा हूँ तो यहाँ पर Friend request सेंड हो रहा है। तो आप ये करके भी देख लीजिए, इससे भी आपका Problem Solve हो जाएगा। अगर फिर भी Solve नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ देखिए किनारे में तीन लाइन दिया हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर आप मेनू वाले सेक्शन में आ जाएंगे। अब आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा हेल्प एंड सपोर्ट, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा रिपोर्ट अ Problem, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन दिखेगा continue to report a problem, आपको इस पर क्लिक करना है।
अब देखिए आपके सामने इस प्रकार का पेज आ जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है डोंट इंक्लूड, आपको इस पर क्लिक कर देना है और अब यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है अपना वो Problem जो आपको हो रहा है। तो हमें Friend request में Problem हो रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है Friend request. जैसे आप Friend request पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का पेज आएगा। अब यहाँ पर लिखा हुआ है अपलोड फ्रॉम फ़ोन, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको वो स्क्रीनशॉट अपलोड कर देना है जो आपने लिया हुआ था और यहाँ पर आपको अपना Problem लिख देना है इंग्लिश में अपने हिसाब से। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख के बता देता हूँ क्या लिखना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने लिख दिया है hello team Facebook, I am facing friend request problem, I think your system mistakenly block my send friend request option, please fix this issue as soon as possible. तो आप अपने स्टाइल में इस प्रकार से इंग्लिश में लिख दीजिएगा या फिर आप चाहे तो वीडियो को पॉज करके मेरा ये जो लिखा हुआ है ये आप कॉपी कर सकते हैं और यहाँ पर आप अपना स्क्रीनशॉट लगा दीजिएगा। फिर ऊपर में आपको जो सेंड का ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा तो आपका ये जो Problem है, जो रिपोर्ट है, वो Facebook की टीम के पास चला जाएगा और 24 से 48 घंटे के अंदर आपका ये Problem Solve हो जाएगा। तो अभी मैं इसको सेंड नहीं करूंगा क्योंकि मेरे में ये Problem अभी नहीं आ रही है, इसको मैंने ठीक कर लिया है, तो आप उसको सेंड कर दीजिएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।